बिहार सरकार और भारत सरकार की ओर से बाल विवाह पर रोक लगाने के लिए कई प्रयास किए गए, कई बार इसको लेकर के कई दिशा निर्देश भी जारी किए गए और विशेषकर बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बाल विवाह, दहेज प्रथा, शराबबंदी को लेकर काफ़ी सक्रियता दिखाई गई, उसको लेकर कई कड़े नियम भी बनाए गए। बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के तहत भी कई प्रावधान किए गए जिससे कि बाल विवाह पर रोक लग सके। इसके लिए लगातार अधिकारियों को निर्देश दिया गया और इसके लिए चाइल्ड लाइन को भी लगाया गया जिससे कि अगर कहीं इस तरह की सूचना मिले बाल विवाह से संबंधित तो त्वरित रूप से वहाँ पर पहुंचकर उस पर रोक लगाई जा सके या उसकी जांच की जा सके। उसके बावजूद जो है आम आए दिनों अक्सर सुनने को ऐसा मिलता है कि बाल विवाह की कराए जाने की बात सामने आती है, जिसके बाद अगर सूचना मिल पाता है पुलिसकर्मियों को या चाइल्ड लाइन को तो वो मौके पर पहुंचते हैं। अगर नहीं मिल पाता है तो कई बार बाल विवाह संपन्न हो जाता है, उसके बाद कानूनी प्रक्रिया अपने गति से चलती है। तो इसको लेकर bhagalpur में एक ताज़ा मामला है। पिछले, हालांकि ये पिछले छः महीने इस मामले को बीत चुका है। छः महीने पूर्व एक नाबालिग बच्ची की शादी करवाई गई और वो bhagalpur के कुतुबगंज की बताई जाती है। तो ये नाबालिग बच्ची के शादी कराए जाने की सूचना जब एक प्रतियोगिता परीक्षा तैयारी करने वाले एक हाँ बांका जिला निवासी गोविंद जी को जब मिली तो उन्होंने इसको, इसके लिए सक्रियता दिखाई और इसके बारे में जानकारी लेनी चाहिए कि आखिर बाल विवाह जब सरकार की ओर से प्रतिबंधित किया गया है तो ये कैसे हो रहा है और इसकी सच्चाई क्या है। तो हम इनसे खुद जानेंगे कि क्या क्या सच्चाई है और क्या मामला है। जी, क्या मामला है?
जैसा कि मैं <clears throat> जिस दिन शादी हो रही थी उसके सुबह मैं उस क्षेत्र में टहलने निकला। जब मैं उस क्षेत्र में टहलने निकला तो कुछ बुजुर्ग लोग आपस में गप कर रहे थे कि यहाँ पे बाल विवाह का आयोजन किया गया था और बाल विवाह हो रही है। तो मैंने जानना चाहा कि बाल विवाह कहाँ पर हो रहा, तो उन्होंने बताया, ऐसा लोकेशन दिया। तो मैंने इसकी जानकारी दस नौ आठ पे मैंने इसकी जानकारी दस नौ आठ पे दिया, जरा कि मेरा कॉल ट्रांसफ़र कर गया bhagalpur चाइल्ड लाइन। वहाँ हमारी बात जो कोऑर्डिनेटर श्री अमल कुमार से हुई, उन्होंने बताया आधे घंटे में हम लोग वहाँ पे कार्यस्थल पे पहुँच रहे हैं। तब थोड़ी देर के बाद पता चला कि वहाँ बबरगंज थाना के कुछ पुलिसकर्मी और चाइल्ड लाइन के कार्यकर्ता पहुँचे। पहुँचने के बाद उन्होंने आधा घंटा के बाद कागजी कार्रवाई किए। क्या कागजी कार्रवाई की मुझे मालूम नहीं। जब मैंने पुनः जानने का प्रयास किया तो मुझे मालूम हुआ कि वो लोग आधार कार्ड लेकर के आए और उन्होंने जो चाइल्ड लाइन के जो कार्यकर्ता है भूमि, उन्होंने बताया कि बच्ची मुंबई में पढ़ती थी और उसका सर्टिफिकेट एक सप्ताह के बाद आ जाएगा। लेकिन जब मैंने पुनः प्रयास किया कि सर्टिफिकेट आया तो उन्होंने मुझे गुमराह कर दिया गया और इसको लेकर के मैंने आरटीआई किया। जब आरटीआई किया तो मुझे पता चला बच्चे की नाबालिग होने की पुष्टि मिली।
तो यहाँ पर इनका साफ कहना है कि आरटीआई के माध्यम से इन्हें इस बात की जानकारी हुई कि बच्ची नाबालिग थी और ये मिर्जान हाई स्कूल की छात्रा बताई जाती है। हालांकि अभिभावक हालांकि अभिभावक की ओर से पहले ये बात बताई गई थी कि बच्ची मुंबई में पढ़ती है और सर्टिफिकेट आने में इसलिए देरी होगी, लेकिन जब आरटीआई से इसकी जानकारी लेने की कोशिश की गई तो उससे साफ ये पता स्पष्ट हो गया कि बच्ची नाबालिग थी और bhagalpur सरजू देवी बालिका उच्च विद्यालय की छात्रा थी। तो इस इस जानकारी के बावजूद जो है अब तक इस दिशा में कोई कार्रवाई नहीं हो सकी है और इसके लिए इन्होंने कई जगहों पर आवेदन दिया, कई अधिकारियों को भी आवेदन दिया, लेकिन उसके बावजूद अब तक कुछ भी बात स्पष्ट नहीं हो पाई है। ना ही सरकार की ओर से, विभाग की ओर से कोई इस पर उचित कार्रवाई की जा सकी है। तो हम जानेंगे कि क्या कुछ इनकी ओर से क्या पहल की गई थी और किन अधिकारियों को इन्होंने आवेदन दिया था। जी बताइए।
जैसा कि मैं बताना चाहूँगा कि ये सरकार, बिहार सरकार के द्वारा कई प्रकार की योजना चलाई जाती है, जो कि एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान है। और जब हमारे समाज में बेटी का इस तरह से हनन किया जाता है तो हमारे समाज में इस तरह से बुरा प्रभाव पड़ता है। और हम जैसे लोगों को अगर सरकार इस तरह से गुमराह कर रही है तो और अनपढ़ लोगों के साथ क्या करेगी, इसकी जानकारी कहाँ तक सत्य है। और इस तरह से मैंने लॉकडाउन के दौरान एसडीओ से बात की और फिर जब लॉकडाउन लगा तो उनसे हमारी पत्राचार नहीं हो पाई। मैंने व्हाट्सएप के ज़रिए उनको ये आवेदन दिया और आरटीआई एविडेंस वगैरह स्कूल का दिया, सारा मैंने डेट ऑफ बर्थ उनको दिया और उन्होंने बताया कि कार्रवाई होगा, लेकिन अभी तक मुझे कोई कार्रवाई इस पर नहीं नज़र आया। तो इसको, इसके लिए मैंने bhagalpur के कमिश्नर को भी मैंने रजिस्ट्री किया है और मैंने डीजीपी को भी दिया है और आईजी को भी दिया है और एसएसपी को भी दिया है और मैं माननीय मुख्यमंत्री बिहार के नीतीश कुमार को भी मैंने रजिस्ट्री किया है, लेकिन अभी तक मुझे कोई संतोषजनक सूचना प्राप्त नहीं हुआ है कि बच्ची के साथ क्या किया गया।
तो आपने सुना कि इनके द्वारा लगातार अधिकारियों के पास बात की गई, अधिकारियों से संपर्क किया गया, उसके बावजूद अब तक नहीं हो पाया। तो इसको लेकर के सरकार के साथ अधिकारियों को भी लगातार सजग होने की ज़रूरत है कि बाल विवाह जैसी कुप्रथा के लिए जो भी प्रयास किए जा रहे हैं, इसको दूर करने के लिए जो भी प्रयास किए जा रहे हैं सरकार की ओर से, उसे सफल बनाया जाए और इसमें हम सबों की सहभागिता है, न सिर्फ सरकार बल्कि अधिकारियों के साथ सामाजिक स्तर पर भी हम सबों को आगे आने की ज़रूरत है।